और से डिसाइडिंग क्रेक्टर हो सकता है राप में। लगता है धूलबरी स्कुति में बॉल नीचा रहेगी। बल्लेबाज में कुछ एड्जिस्मेट करनी पड़ सकती है। एड्ज मांगा है। और ये टेल्ज। उन्होंने बल्लेबाजी करने का फैसला किया है और कोशिश करेंगे एक पहार समान कुल स्कुर खड़ा करें। ओपनिंग बल्लेबाज विपक्ष का सामना करने को तैया। फिल्डिंग टीम मैदान में जाती हुई आशा करतें जबरदस्त मकाबला होगा दोनों टीम के भी। एक अशुर करतें जाता है। धडर आपीरता फिट्वाचा को एक व्हाचा करतें। लगता है गेंद बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं, पहली गेंद पे ही चौका क्या गोली की तरह शोट लगाया है, लंबा, उचा, नजाने कहां गेंद गिरेगी अपनी शारीरिक ताकत का किया बेतरीन इस्तमाल और ये लगा एक खूपसूरत ड्राइव कवर्स के उपर से इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से गेंद फील्डर के हाथों में और सीरा वापस फैका स्वीप किया फूर्ती से अच्छी शुरुआत थी लेकिन अंत भी जल्दी कैच आउट शुरुआती काम्याबी में फील्डिंग यूनिट ने काफी मदद की इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से बॉलिंग टीम का घमासा एक और बल्ले बास धूल चाटता हुआ और अंत में एक आसान से कैच के साथ आओ एक के पीछे ये खोई उन्होंने एक और विकेट एक के पीछे ये खोई उन्होंने एक और विकेट तर्शकों की नजरें बीचली गेंद के साथ हवाई यात्रपर जबरदस्चेरन आक्रमक शॉट लगाते हुए बढ़िया तरीके से आउप फिल्ड के तरफ पुश्च किया बढ़िया रनिंग सुरक्षित क्रीस में वापस हाई अरा में स्विंग करते डिलिवी अलिले बास बहुत मुश्किल में आस्मान को छूती गेंद गई डीप स्क्वेर की ओर बहुत अच्छा प्रयास फील्डर दौरा बढ़िया थ्रोग यह बहुत बड़ी विकेट हो सकती थी लेकिन वो बॉल को पकड़ ही नहीं पाई इस गेंद को कोई नहीं रोक सकता ओ़र को समाट यह चो के किसा बहुत बड़ा लक्षे बल्लेबास को एक आतिशी पारी खेलनी होगी मैं जीतने के लिए आगे बड़े और उठा दिया उन साइड की तरफ इस जन्नाटेदार शॉट ने भेजा गेंद बास को संदेश आप ऐसी गेंद करते रहिए और चो के खाते रहिए क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेंद पे ही चो का जड़ दिया सही से टाइम नहीं कर पाए आगे बड़े और उठा गया उन साइड की तरफ उम्दा टाइमिंग क्या ये बाउंडरीस की है ट्रिक होगी टेजी से बाउंडरीस की बर्शात बाउलर का निराशा जलक प्रदर्शन गेंप्लैन के साथ नहीं चल पा रहे हैं ये भुटने पर आये और गेंग को कहा कि आप बाउंडरी पर जाईए इस स्पेल में अच्छा पाल मेल बनाने में काफी संघर्ष करना पड़ रहा है क्या धुआदार शॉट लगाया है अब तो गेंग दर्शकों को ही ढूनने पड़ेगी बल्लेवास का वही पुराना हेलिकॉप्टर शॉट आखों के लिए क्या नजारा इस बार गेंग के नीचे आये और लॉफ कर दिया छे रन के लिए ओवर के अंतिम गेंग पर ये ओवर ऐसा लंगर था कि जितना चाहे खालो महंगा ओवर लेकिन बैटिंग टीम के लिए बहुत लाब दैक खेल रोमांचा कंत की तरफ बढ़ रहा है एक लाजवाब स्ट्रोक के साथ पारी की समात्ती की गई रन भागने की जरूरत ही नहीं क्या है क्यों नहीं जबरदस्ता जेदारी दो फील्डर के बीच गैप की तरफ कुश किया इस मुकाबले में ऊच नीच होती रही और अंट में एक मिजेत 18 बनी क्या मैच रहा गजब का प्रदर्शन आज के हीरो ने जीता मैन आफ दे मैच भी गेन बाजों को सटी गेन बाजी करने में कठी नाई हुई क्योंकि पिच उनका साथ नहीं दे रही थी बॉलिंग टीम कुछ अधिक विकेट्स भी नहीं ले पाए अब समय है गेन बाजी सत्र की हाइलाइट्स देखने का पर बंच पर देखने के गेन बाजी सत्र कमीव नहीं ले पाए इंग गेन बाजी सत्र के अधिके ही देखने के लिएन चलिए नजर डालते हैं बैटिंग टीम की हाइलाइट्स पे एक कमाल की बैटिंग देखने को मेरी इस टीम के द्वारा बराबरी के टक्करवाने बॉलिंग अटाइक के खिलाफ बल्ले बाज ने अच्छी बैटिंग की और बढ़िया साजेदारियां की कर दो प्रॉबरस भी वे तो फिरों प्रॉबर्बर्ण है झाल